जय हिंद, welcome back to Vijaypath education Palampur. Vijaypath education की पेड क्लासेस में आप सभी का welcome है, अभिनंदन है। Series का सेकंड पार्ट आपके लिए रहेगा जिसमें हम Number Series के ही थोड़े से अप लेवल की क्वेश्चन को यहाँ पे ट्राई करेंगे। बिल्कुल बेसिक वाला पार्ट हमने जो है वो आपके लिए अपलोड कर दिया है। I hope आपने उसके नोट्स भी साथ साथ में बना लिए हैं। स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। पहला प्रश्न आपके सामने रहेगा। प्रश्न है 76, 73, 71, 67, 64, 62 और गैप। क्वेश्चन को आप ट्राई करें। इसमें हमारे इजी लेवल, मॉडरेट और हाई लेवल के क्वेश्चन भी यहाँ पे रहेंगे। गैप आपको चेक करना है। 76 में से अगर मैं 3 वापस जाता हूँ तो 73 आता है। 73 में से अगर मैं 2 कम करता हूँ 71, 71 में से मैं 4 कम करता हूँ तो कितना आएगा मेरे पास, 67 आएगा। फिर मैं यहाँ पे 67 में से 3 कम करता हूँ 64, 64 में से 2 कम किए 62। तो जहाँ से आप यहाँ पे ध्यान से जब आप देखेंगे तो पैटर्न कुछ समझ में नहीं आ रहा। पहले 3 2 4 था, फिर 3 2, फिर ये पता नहीं चल रहा कि 32 43, फिर क्या चीज़ ये लिखी गई है। तो जब आप क्वेश्चन को देखेंगे पहले -3 -2 फिर -4, ये एक ग्रुप हमारा कंप्लीट हो गया। उसके बाद फिर से रिपीट होने लगा है -3 -2, तो यहाँ पे क्या करेंगे -4 करेंगे। तो 62 में से जब हमारे 4 चले गए तो आंसर क्या आ गया 58। तो कई बार इस तरीके से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, ये आपका मल्टीप्लाई का पैटर्न आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आप चेक करें कौन सा तरीका जो है वो आपका यहाँ पे बनता है। गैप का पैटर्न अच्छा है या फिर मल्टीप्लाई का। अगर गैप का पैटर्न नहीं लगता है तो आपको मल्टीप्लाई ही का ही पैटर्न आपके पास एक ऑप्शन रहता है कि वो लगेगा। तो इस क्वेश्चन को जब आप देखेंगे, 2 को 2 से गुणा किया 4 और 1 5, 5 को मैं गुणा करूंगा 2 से कितना आएगा 10 और 2 कितने 12, 12 को 2 से गुणा किया 24 और 3 कितने 27। मेरे को पैटर्न मिल गया। मैं सभी को मल्टीप्लाई 2 कर रहा हूं, लेकिन उसके बाद पहले मैंने किया +1, फिर किया मैंने +2, फिर किया +3। तो अब क्या करूंगा, अब करूंगा मैं +4। अब मैंने किया +4, तो 27 का डबल कितना, 27 का डबल होगा मेरा 54, 54 और 4 कितने 58। राइट आंसर कौन सा, ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। साथ साथ में आपको नोट्स जो है वो बनाते चलना है।
क्योंकि नोट्स एक ऐसी चीज़ है जो हर बार आपका जो है वो लाइफ टाइम तक साथ जो है वो देते हैं। नोट्स आपको जो है वो चीज़ें कभी भी नहीं भुलाते हैं। आपको पता है आजकल जो है वो हैंडमेड नोट्स आपके इंटरनेट से आपको मार्केट में जो है वो कई प्रकार की बुक्स मिल जाती हैं, हैंडमेड हैं, बाईलैंग्वेज हैं, लेकिन जो अपने समझ के अकॉर्डिंग जो चीज़ें बनाई जाती हैं वो आपको पूरी लाइफ टाइम तक नहीं भूलती हैं। अगला प्रश्न है 7, उसके बाद है 19, उसके बाद है 42, फिर है 87 और फिर है आपके पास गैप। तो मल्टीप्लाई का ही रूल अप्लाई करेंगे। 7 गुणा 2 किया 14 हो गया, 14 और कितने 19, 14 और 5 19 हो गए, ठीक है जी। इंटू 2 इंटू +5 का पैटर्न, फिर 19 को 2 से गुणा करूंगा 38, 38 और 4 42, ये भी बन गया। फिर 42 का डबल किया कितना आएगा 84, 84 और 3 कितने 87। तो पैटर्न तो मिल गया। इंटू 2 सब में कर रहे हैं, पहले +5 किया, फिर +4, फिर +3, तो अब क्या करेंगे +2 करेंगे, ठीक है जी। 87 को 2 से गुणा किया तो 174 और +2 176। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, इस क्वेश्चन को आप ट्राई करें क्या राइट आंसर होगा हमारा। ये है क्वेश्चन हमारे पास 3, 7, 16, 35 और गैप। Vijaypath Education के द्वारा जो है वो आपको पेड क्लासेस जो है वो प्रोवाइड करवाई जा रही है, जिसमें आप अपनी तैयारी जो है वो बिल्कुल एक रीजनेबल प्राइस में जो है वो आप घर बैठे कर सकते हैं और आप जो आपकी नौकरी है सरकारी नौकरी उसके लिए जो है वो आप अप्लाई करें, 100% आपको सक्सेस मिले। ऐसे Vijaypath Education आपके लिए जो है वो कामना करता है, लेकिन आपको तैयारी जो है वो कभी भी नहीं छोड़नी है, क्योंकि हर किसी एग्ज़ाम में आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, रीजनिंग आपके एग्ज़ाम में पूछी जाती है, क्योंकि जो हमारा सिलेबस रहता है वो हर किसी एग्ज़ाम का सेम है। तो आपको ऐसा नहीं सोचना कि हम Army की तैयारी कर रहे हैं, हम SSC की तैयारी कर रहे हैं, हम हिमाचल की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये इसके लिए ज़रूरी नहीं है, ये इसके लिए ज़रूरी नहीं है। मैं आपको बता दूं कि 2 × 2 हर बार क्या होगा, 4 होगा। चाहे आप SSC का एग्ज़ाम दें, CGL का एग्ज़ाम दें, UPSC का एग्ज़ाम दें, Army का एग्ज़ाम दें, हिमाचल पुलिस का एग्ज़ाम दें, पटवारी का एग्ज़ाम दें, किसी भी चीज़ का आप एग्ज़ाम देते हैं, math, reasoning, science, Hindi, English, हर आपका जो सिलेबस है वो सेम है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ बात कितनी है लेवल की, कि Army के एग्ज़ाम में लेवल कम पूछा जाता है और जो आपके हाई लेवल एग्जाम है उनमें आपका थोड़ा सा लेवल बढ़ जाता है। इस क्वेश्चन के ऊपर वापस आते हैं, क्या हमारा पैटर्न यहाँ पे अप्लाई होगा? इंटू का पैटर्न लगा के देखते हैं। 3 को 2 से गुणा किया 6 और 1 7, 7 को 2 से गुणा किया 14 और 2 16, 16 को 2 से गुणा किया 32, 32 और 3 कितने, 35। अब इसमें भी एक बार अप्लाई करके देखते हैं, इंटू 2। पैटर्न हमारा जो चला है वो चला है +1 +2 +3, तो अगला क्या होगा +4। 35 को 2 से करेंगे 70 और 4 कितने, 74। ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न 9 10 13 22 49, क्या पैटर्न हम लगाएंगे इसमें, देखते हैं। बिल्कुल सही वाला क्वेश्चन जो है वो आपके लिए आया है ये 13 22 49 और गैप। पैटर्न आप देखें, एक का गैप है, फिर 3 का गैप है, उसके बाद जो है वो 9 का गैप है, फिर 27 का गैप है। तो यहाँ पे आप देखेंगे इस गैप में, ये जो हमने गैप निकाला यहाँ से तो हमें कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है कि 1 3 9 27 का हम क्या करें, लेकिन इसके बाद फिर से एक बार गैप निकलेगा तो वो गैप चलेगा इंटू का, इंटू 3, 3 गुणा 3 9, 9 गुणा 3 27, तो 27 गुणा 3 कितना 81। तो 49 और 81 आपको ऐड करने हैं, 9 और 1 10, ऊपर 1 जाएगा, 8 4 12 और 1 13, 130 हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी आपके जो है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, तैयारी आपको नहीं छोड़नी है, तैयारी आपको करते रहना है। अगला प्रश्न जो है ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा, खुद आप इस क्वेश्चन को ट्राई करें, कौन सा पैटर्न आप इसमें लगाएंगे। मैं आपको बता देता हूं कि इसमें जो आपका पैटर्न है वो मल्टीप्लाई का ही पैटर्न आपका लगेगा। स्टार्टिंग की वैल्यू छोटी है, लास्ट वाली वैल्यू 500 के आसपास है, तो काफी बड़ा गैप है। और जब आप ऑप्शन को देखेंगे तो 8 या 9 हज़ार वाले ऑप्शन है, तो कहीं ना कहीं मल्टीप्लाई का ही रूल यहाँ पे लगेगा। पैटर्न आप खुद चेक करें, आंसर मैं आपको बता देता, आंसर इसका रहेगा ऑप्शन डी। ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, क्योंकि जब तक आप इसको खुद ट्राई नहीं करेंगे, दूसरों के ऊपर ही अगर आप सेल्फ डिपेंडेंट होंगे तो आप अपने दिमाग का यूज जो है वो नहीं करेंगे। तो आपको यहाँ पे दिमाग का यूज करना है, कौन सा मेथड आप अप्लाई करें कि ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे सही आंसर है। बिल्कुल एक ही क्वेश्चन मैंने आपके लिए होमवर्क में दिया है और ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अगर हम आपके लिए एफर्ट लगा रहे हैं तो आपको भी अपनी तरफ से खुद के लिए एफर्ट जो है वो लगाना पड़ेगा। अगला प्रश्न है, ये क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा अप लेवल का आप मान के चल सकते हैं, क्योंकि अब आपके जो है वो ऑनलाइन एग्जाम ही ज़्यादातर होने हैं, या आपको पता है। तो इस क्वेश्चन को आप ट्राई करें क्या आंसर इसका रहेगा। ये आपका माइनस में भी क्वेश्चन जो है वो दिया गया है।
कई बार बच्चे जो हैं वो इसी चीज़ से पजल हो जाते हैं कि एक तो क्वेश्चन दिया गया है पॉइंट में और दूसरा इसमें लगा दिया माइनस, तो हमें तो ये समझ में ही नहीं आएगा। तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, आपका क्वेश्चन काफ़ी इजी है, आपको गैप ही चेक करना है हर बार। यहाँ पे गैप कितने का है आप माइनस करके देखें, 0.35 में से आपने कितना कम किया, सॉरी यहाँ पे 0.5 में से कम होगा 35। गैप आपको निकालना है, 10 में से 5 गए 5, यहाँ पे बचा 4, 4 में से 3 गए 1, 0.15 का गैप है, ठीक है जी, ये आ गया। फिर 35 और 20 के बीच चेक करें, 0.35 और 0.2 चेक करें, 5, 3 में से 2 गया 1, ये भी 0.15 का गैप है। इसको चेक करें, ये आपको पता है 0.2 का मतलब कितना है, 20 और 0.5, 20 में से 5 चले गए तो फिर से गैप कितने का, 15 का गैप है, ठीक है जी, 0.15 का गैप। तो अगला भी क्या होगा फिर 0.15 का ही तो गैप होगा, फिर आपको टेंशन नहीं लेनी है। आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है 0.15 का जब आपका गैप चला है तो यहाँ पे आप सब में क्या कर रहे हैं, प्लस कर रहे हैं, तभी आपके पास आ रहा है ना ये चीज, क्योंकि यहाँ पे एक माइनस है, प्लस माइनस माइनस, 50 में से 15 चले गए तो 35, फिर ये 35 माइनस का है आपके पास और ये प्लस का है, तो प्लस माइनस माइनस, 35 में से 15 चले गए तो आपके पास क्या आ गया, 20 आ गया। 20 में से 15 चले गए तो कितना आ गया, 5 आ गया। तो अब इसी चीज को आपको फिर से करना है, ये माइनस और प्लस, प्लस माइनस कितने, माइनस। तो जब आप चेक करेंगे क्या आपका राइट आंसर रहेगा, 0.15 एज it is है और 0.05, 5 में से 5 गए 0, 1 एज it is, तो 0.1 आप लिखें या 0.10 आप लिखें, कौन सा आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी। ये हमारा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो आपको घबराना नहीं है, आपके जो क्वेश्चन है वो पॉइंट के फॉर्म में भी आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसमें आपको गैप का यूज करके जो है आपको आंसर जो है वो आपको निकालना है। अगला प्रश्न है, ये क्वेश्चन आपका इनटू के पैटर्न से ही सॉल्व होगा, क्योंकि स्टार्टिंग की वैल्यू 6 और लास्ट की वैल्यू लगभग 1500 के आसपास है, तो इसका मतलब 1000 1500 का फर्क है, तो गैप चलेगा इनटू के लिए। तो 6 को 3 से गुणा करेंगे 18, 18 गुणा 3 54, तो पैटर्न तो हमें देखने से ही मिल गया। 54 को 3 से गुणा करिए कितना आएगा, 54 इंटू 3, 4 3 12, 1 5 3 15 और 1 16, 162 आ सकता है। लेकिन 162 को भी इंटू 3 करके चेक करना है कि क्या 486 आ रहा है कि नहीं आ रहा। 3 को 2 से 6, 16 3 48, 486, जी बिल्कुल बन रहा है। तो इंटू 3 का पैटर्न अप्लाई करें और आंसर आप निकालें। 162 is the right answer. अगला प्रश्न, इसमें भी आपके पास एक माइनस जो है वो दे दिया गया है। चेक करें इस क्वेश्चन को भी आप साथ साथ में। 400, 200, फिर है 100, फिर है गैप, फिर है 25, फिर है -12.5। तो यहाँ पे आप देखेंगे पहली वैल्यू प्लस की है, फिर माइनस की, फिर प्लस की, तो यहाँ पे आएगी माइनस की, फिर प्लस की तो माइनस की। इसका मतलब गैप वाली वैल्यू जो है वो माइनस वाली रहेगी, या तो 75 आएगा माइनस का या तो -50 आएगा। 400 का आधा 200, 200 का आधा 100, 100 का आधा कितना 50, 50 का आधा 25 और 25 का आधा 12.5। तो राइट आंसर क्या है, option A is the right answer. ठीक है जी, ओके, क्लियर है आपको। अगला प्रश्न है, रिवर्स Series आपके पास दी गई है, अप्लाई करें पैटर्न को। इनटू का रूल आप लगा सकते हैं, लेकिन गैप से भी आप अगर आप एक बार चेक करते हैं, अगर पैटर्न फॉलो होता है तो आप लगा के देखें, नहीं होता है तो फिर आप जो है वो इनटू का रूल अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई 2 करता हूँ, प्लस 1 कर दिया, 15 आ गया। 15 का डबल 30 और एक 31, 31 का डबल 62 और एक 63, 63 का डबल 26 और एक 127। ठीक है जी, यहाँ पे कौन सी वैल्यू भरूं कि प्लस इंटू 2 प्लस 1 करके कितना आए, 7 आए, तो वो वैल्यू आएगी मेरे पास 3, 3 गुणा 2 6 और 1 7। राइट आंसर क्या आएगा, ऑप्शन बी। या फिर आप इस क्वेश्चन में गैप को भी निकाल सकते हैं। गैप कैसे निकलेगा, 127 और 63 के बीच है, -64 का गैप, यहाँ पे आएगा 32 का गैप, फिर आएगा 16 का गैप, फिर आएगा 8 का गैप। तो पैटर्न क्या मिला, 64 का आधा 32, 32 का आधा 16, 16 का आधा 8, 8 का आधा कितना 4, तो 7 में से 4 गए तो आंसर कितना आ गया 3। ये भी आपका क्वेश्चन जो है वो आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है आपके पास, 3, 10, 24, 52 और 108। क्वेश्चन को ट्राई करें आप। मैंने क्वेश्चन यहाँ पे लिखा 3, 10, 24, 52 और 108। यहाँ पे मल्टीप्लाई आप करें, 3 को 3 से गुणा किया तो कुछ वैल्यू तो आसपास बनेगी, लेकिन मैं 3 को किससे गुणा करता हूँ, यहाँ पे 2 से गुणा करता हूँ। 3 गुणा 2 6, 6 और 4 कितने 10, ठीक है जी। 10 गुणा 2 20, 20 और 4 24, ठीक है जी, बात बन रही है। 24 गुणा 2 48, 48 और 4 कितने 52। बिल्कुल पैटर्न हमारा बन गया है। आपको 108 को भी गुणा 2 और प्लस 4 ही करना है। 108 को 2 से गुणा करेंगे और 4 ऐड करेंगे तो कितना बनेगा, 220 बनेगा, जो कि हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है 2 6 4 9 8 13 16 18 32। क्वेश्चन काफी अच्छा है, थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन दिया है घुमाने के लिए आपको, लेकिन आपको चेक क्या करना है वो चीज़ भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। कई बार एग्जामिनर जो है वो आपको क्वेश्चन तो दे देता है, लेकिन आपको पैटर्न का पता नहीं चलता है, उस वजह से आप या तो क्वेश्चन छोड़ देते हैं या क्वेश्चन गलत करके आते हैं। देखिए यहाँ पे आपकी वैल्यू कहीं बढ़ रही है तो कभी कम हो रही है। अभी तक हमने जो सीरीज पढ़ी थी या तो वैल्यू 1, 2, 3, 4 आगे जा रही थी, या फिर जैसे 10, 9, 8, 7 या तो वो पीछे की तरफ आ रही थी। लेकिन यहाँ पे वैल्यू आप देखेंगे तो पहले वैल्यू है 2, फिर है 6, फिर है 4। तो पहले वैल्यू बढ़ी, 2 से 6 तक गई, फिर 6 से हो सकता था 8 जाए, 10 जाए, 12, तो कोई ना कोई पैटर्न तो बनता। लेकिन बीच में वैल्यू कभी छोटी हो जा रही है, कभी क्या हो जा रही है, बड़ी हो जा रही है। तो आपको पैटर्न कौन सा फॉलो करना है, आप उस टाइम पे क्या करें, आप किसी एक वैल्यू को छोड़ के चलें। एक वैल्यू को आपको क्या करना है, छोड़ कर ही चलना है। जैसे कि मैं यहाँ पे चलता हूँ 2 और 4 का, आप 6 को छोड़ दीजिए, 2 गुणा 2 4, 4 का डबल 8, 8 का डबल 16, 16 का डबल कितना 32। आप ध्यान में रख के चले, 32 का डबल जो है वो इस गैप के आगे आएगा, ठीक है जी। अगला 6 और 9 को कंपेयर करते हैं, 6 और 3 9, 9 और 4 13, 13 और 5 18। पैटर्न मिल गया जी। क्या मिला, +3 +4 +5 और यहाँ पे आएगा +6। 18 और 6 कितने, 18 और 6 हो जाएंगे हमारे पास 24। तो राइट आंसर क्या है, 24। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। क्लियर है जी आप सभी को? ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
अगला प्रश्न है आपके पास, इजी है, ज़्यादा सोचने का टाइम तो हम आपको देंगे ही नहीं। यहाँ पे +3, यहाँ पे +4, ठीक है जी, +3 का गैप, +4 का गैप, 81 और 3 84। पैटर्न मिल गया जी, +3 +4 +3 +4 +3, तो अगला ऑटोमेटिकली +4, 4 और 4 8, 88। ठीक है जी, राइट आंसर क्या होगा हमारा? 88 हमारा राइट आंसर है। क्लियर है आप सभी को? अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्वेश्चन काफी अच्छा ही है ये भी आपके पास, अप्लाई करके देखें। 5 और 6 11, 11 और 6 17, 17 और 6 तो नहीं होंगे, 17 और 8 25, 25 और 5 30 और 3 8, 8, ये भी 33, 33 और 10 कितने? 43। तो पैटर्न क्या मिला? +6 +6 +8 +8, तो अगला क्या आएगा? +10 +10, तो 43 और 10 कितने? 53। ऑप्शन कौन सा है जी हमारा? ऑप्शन डी राइट आंसर होगा हमारा। अगला प्रश्न है, इसको भी आप अप्लाई करें, क्या राइट आंसर है? 11 और 2 कितने? 13, 13 और 4 कितने? 17, 17 और 2 19, 19 और 4 23, 23 और 2 25। तो पैटर्न क्या मिला? +2 +4 +2 +4 +2 +4, तो 24 और 4 कितने? 29। राइट आंसर ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है। अगला प्रश्न है 3 6 18 72 और 21 60। क्वेश्चन काफी इजी है, स्टार्टिंग की वैल्यू काफी छोटी, लास्ट की वैल्यू काफी बड़ी, तो हमें पता है मल्टीप्लाई का ही रूल यहाँ पर क्या होगा, फॉलो किया जाएगा। तो यहाँ पे है इंटू 2, 3 गुणा 2 6, 6 3 18, 18 चौके 72। पैटर्न मिल गया। 72 को किससे मल्टीप्लाई करना है? 5 से मल्टीप्लाई करना है हमने, तो 5 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। मैंने अभी आपको बताया इंटू 5 कैसे करते हैं, वैल्यू को आधा करके रखिए, आधा कितना 36 और लास्ट में एक जीरो लगाइए, 360 हमारा राइट आंसर। पैटर्न हमें मिल गया, इंटू 2 इंटू 3 इंटू 4 इंटू 5 और लास्ट में इंटू 6 हमारा पैटर्न यहाँ पे फॉलो किया जाएगा। अगला प्रश्न है आपके पास अगला जो प्रश्न है उसमें हम क्या कर रहे हैं, थोड़ा सा पैटर्न जो है वो आपको नए नए यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। 100 का आधा कितना, 100 का आधा 50, इस चीज को आप छोड़ दीजिए। 52 का आधा 26, 28 का आधा कितना 14, और 16 का आधा कितना 8। तो पैटर्न तो हमारा बन गया। लेकिन इस क्वेश्चन को हम किसी और तरीके से भी कर सकते हैं। वो कौन सा तरीका है, देखिए यहाँ पे हमने किया डिवाइड बाय 2, 100 का आधा 50, फिर मैंने किया +2, 52 आ गया। 52 का आधा कितना 26, 26 में 2 आगे किया 28, 28 का आधा कितना 14, 14 में 2 आगे किया कितना 16, और 16 का आधा किया तो कितना 8। तो इस तरीके से भी हम क्वेश्चन को जो है वो कर सकते हैं। पहले मैं डिवाइड 2 कर रहा हूँ, फिर मैं +2 कर रहा हूँ, divide 2 +2 divide 2 +2, ये हमारा पैटर्न है। इस तरीके से 14 हमारे पास राइट आंसर आएगा। अगला प्रश्न है 1 3 7 13 21 गैप। ट्राई करें आप सभी, साथ में नोट्स आपको जरूर बना के चलना है, तभी आपकी तैयारी जो है वो काफी अच्छी तरीके से हो पाएगी। यहाँ पे है आपके पास गैप को आप चेक करें, कितने का गैप, 2 का गैप। उसके बाद यहाँ पे कितने का आएगा, 4 का गैप है, ठीक है जी। 7 और 7 14 होते हैं, यहाँ पे कितने का गैप आएगा, 6 का गैप आएगा। फिर आएगा 8 का गैप। इजी है, क्वेश्चन पैटर्न हमें मिल गया, +2 +4 +6 +8, तो अगला क्या आएगा ऑटोमेटिकली +10 आएगा। 21 और 10 कितने, 31। ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है और राइट आंसर आएगा 31। अगला प्रश्न 6 10 18 34, ट्राई करें आप। 6 और 4 10, 10 और 8 18, 18 और 18 कितने, सॉरी 18 और 16 कितने, 32। पैटर्न हमें यहाँ पे ढूंढना पड़ेगा, तो पैटर्न हमें मिल गया है 4 8 16, ये गैप हमारा चला है। तो 4 का डबल 8, 8 का डबल 16, 16 का डबल 32, तो 16 और 32 आएगा। 16 और 32 कितने हो जाएंगे यहाँ पे, 32 और 32 64 1 66 हमारे पास आंसर आएगा। मैं क्वेश्चन को यहाँ पे आपके पास करके बताता हूँ किस तरीके से हमने क्वेश्चन को किया है। ये मैंने क्वेश्चन लिखा यहाँ पर, यहाँ पे मैंने गैप ढूंढा, 4 का गैप है, यहाँ पे गैप 8 का है, यहाँ पे गैप कितने का है, 16 का है। तो यहाँ पर इसके बाद मेरे को गैप का पता ही नहीं है। तो मैंने क्या किया, 4 का डबल 8, 8 का डबल 16, 16 का डबल यहाँ पे लिख लिया 32, तो 32 और 34 कितने हो गए, 66 हो गए। अब 66 और कितने, 130, 66 और 130 कितने, 64 आएगा। पैटर्न मिल गया, 4 का डबल 8, 8 का डबल 16, 16 का डबल 32, 32 का डबल 64। तो राइट आंसर हमारा यहाँ पे बिल्कुल सही जा रहा है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, यहाँ पे गैप लगा के देखते हैं, 6 और 21 के बीच कितना का गैप, 15, 15 6 21। उसके बाद 21 और 21 29 50, ये आ गया प्लस 30 का गैप। फिर आ गया प्लस के 96 है, यानी कि 45 का गैप। तो पैटर्न देखने से ही पता चल रहा है, 15, 15 और 15 30, फिर 15 ऐड किए 45, फिर से 15 ऐड करेंगे तो कितना आएगा, 60 आएगा। 15 का पहाड़ा चला है, 296 और 60 कितने हो गए, 6 और 15, एक ऊपर जाएगा, 356। ऑप्शन बी हमारा जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, क्वेश्चन है आपके पास, इस क्वेश्चन को करने के डिफरेंट मेथड हमारे पास हो सकते हैं। क्वेश्चन मैंने लिखा यहाँ पे 4, फिर है गैप, फिर है 19, उसके बाद है 39, फिर है 79, फिर है 159। यहाँ पे इसका गैप तो पता नहीं है स्टार्टिंग में हमें, लेकिन उसके बाद के गैप का पता कर सकते हैं। 9, यहाँ पे 19 और 39 के बीच कितने का गैप आएगा, 20 का गैप है। फिर यहाँ पे आएगा 40 का गैप, फिर आएगा 80 का गैप। तो पैटर्न कहीं ना कहीं पे हमें समझ में आ गया, 80 80 का आधा 40, 40 का आधा 20, 20 का आधा कितना आएगा 10, 10 का गैप होगा। तो 9 और 19 के बीच 10 का गैप होता है और फिर इससे आधा 5 का गैप। ये पैटर्न हम अप्लाई कर सकते हैं, या फिर मल्टीप्लाई का पैटर्न भी आप यहाँ पे अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। ये 79 और 159। तो पैटर्न कैसे चलेगा, 19 गुणा 2 करूंगा और प्लस 1 कर दिया 39, 39 को 2 से गुणा किया 78 और 1 79, 79 को 2 से गुणा किया 158 और प्लस 1 159। तो किस वैल्यू को मल्टीप्लाई करूं इंटू 2 से और प्लस 1 करके कि 19 आए, तो वो वैल्यू कौन सी है, 9। 9 को 2 से गुणा किया कितना है 18, 18 और 1 कितना आ जाएगा 19। और 4 में भी सेम पैटर्न अप्लाई करूंगा, 4 गुणा 2 8 और 1 कितना 9। तो राइट आंसर क्या है हमारे पास, 9। कोई भी पैटर्न आप लगा सकते हैं, दो पैटर्न मैंने आपको इस क्वेश्चन के लिए बताए।
दोनों में से जो भी आपको लगता है उस पैटर्न का आप यूज कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखने से ही पता चल रहा है मल्टीप्लाई का है, क्योंकि स्टार्टिंग की वैल्यू छोटी लास्ट वाली वैल्यू बड़ी। 1 को 2 से गुणा करूंगा 2, 2 को 3 से किया 6, 6 को 4 से किया 24 और 24 को करूंगा 5 से। पैटर्न तो देखने से मिला इंटू 2 इंटू 3 इंटू 4, तो अगला इंटू 5। 24 को मेरे को किससे गुणा करना है, 5 से गुणा करना है। अभी मैंने बताया 5 से गुणा कैसे करते हैं। 24 का आधा लिखा और 0 लगा दी, 120 हमारा राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखने से पता चल रहा है कभी वैल्यू छोटी कभी वैल्यू बड़ी, तो मैंने अभी आपको बताया था जब वैल्यू छोटी या बड़ी आए तो बीच में से वैल्यू को ही काट दें। तो 7 और 1 8, 8 और 1 9, तो 9 और 1 कितना, पहले तो आ गया 10। 10 वाला ऑप्शन कौन सा जी, ऑप्शन बी, यही आंसर हमारा बनेगा। ये 10 और 1 11, 11 और 1 12, 12 और 1 13, तो 10 और 13 हमारा ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर रहेगा। जब वैल्यू छोटी बड़ी हो जाए, हमें एग्जामिनर कंफ्यूज करे तो हम भी उसको कंफ्यूज करेंगे, हम बीच में से वैल्यू को ही क्या कर देंगे, खत्म कर देंगे। अगला प्रश्न है जी, इस क्वेश्चन को आप ट्राई करें, क्या राइट आंसर होगा। 60 है, 69 है, 85 है, फिर गैप है और 146 है। कितने का गैप, 9 का। उसके बाद कितने का, 16 का। अब ये गैप तो हमें पता ही नहीं है कितने का होगा, लेकिन अपने तरीके से हम कुछ ना कुछ एक हिंट लगा सकते हैं। 9 जो है वो किसका स्क्वायर है, 3 का स्क्वायर है, 16 4 का स्क्वायर है। तो अपने तरीके से मैंने लगा दिया कि यहाँ पे जो है वो 5 का स्क्वायर आ सकता है। 5 का स्क्वायर कितना, 25। एक बार अप्लाई करके देखना है क्या 146 आंसर मिलता है या नहीं मिलता है। तो 85 और 25 कितने, 85 और 25 ऐड करेंगे, कितना आ जाएगा हमारे पास, 110 आएगा। ऑप्शन ए बन तो गया है। अब देखना है कि 110 और 146 बनता है या नहीं बनता है। पैटर्न क्या लगना चाहिए, 3 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर, अगला 6 का स्क्वायर ही लगना चाहिए, मतलब कि गैप 36 का ही आना चाहिए। तो 110 और 146 में 36 का ही गैप है, तो स्क्वायर का पैटर्न ही हमारे पास अप्लाई होगा। तो ऑप्शन ए जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगला अंतिम प्रश्न है आज की इस क्लास का, जिसमें हम Number Series को आज हम खत्म करेंगे। इसके बाद आपकी अल्फाबेट सीरीज जो है वो स्टार्ट हो जाएंगी। इसमें आपके पास क्वेश्चन क्या दिया गया है, 121, 169, 179, ये कहीं ना कहीं पे आपके गैप से भी निकलने वाला प्रश्न है, या फिर मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था आपको जो है स्क्वायर या क्यूब लगभग 20 तक आपको याद होने चाहिए उंगलियों पर, तभी आपका आंसर जो है वो डायरेक्ट निकलेगा। 121 जो है वो 11 का स्क्वायर है, 169 13 का स्क्वायर, 289 17 का स्क्वायर, ये 19 का स्क्वायर और 529 23 का स्क्वायर। पैटर्न क्या चल रहा है जी, 11 और 2 13, 13 और 4 17, 17 और 2 19, 19 और 4 कितने 23। तो पैटर्न चला, +2 कर रहे हैं, +4, तो यहाँ पे +2 किया, 23 और 2 कितने 25 का स्क्वायर करेंगे, 25 का स्क्वायर कितना आएगा 625। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन का क्या रहेगा, बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो पैटर्न मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, स्क्वायर का पैटर्न कर रहे हैं, 25 का स्क्वायर हमने यहाँ पे किया तो आंसर क्या आ गया 625। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला जो है हमारा अंतिम प्रश्न था आज की सीरीज की क्लास का। तो जल्दी ही आपकी जो है वो अल्फ़ाबेट की सीरीज़ भी आपको देखने को मिलेगी। साथ साथ में आप नोट्स ज़रूर बनाएं और अपने जो आपके फेलोमेट्स हैं उनको भी आप बताएं कि Vijaypath Education का आप पेड कोर्स जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में पेड कोर्सेज में आपको जो है वो जो भी आपका सिलेबस है उन सभी की आपको क्लासेस आपको देखने को मिलेंगी। इजी, मॉडरेट, हार्ड लेवल की सारे के सारे क्वेश्चन आपको टाइप बाय टाइप आपको करवाए जाएंगे। बायलिंगुअल में आपको सारी की सारी क्लासेस देखने को मिलेंगी ताकि हिंदी या इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं उनको किसी भी टॉपिक में जो है वो कोई भी डिफिकल्टी ना आए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।